Hello students, welcome to PVR study. बच्चों, आज की इस क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं kaksha 10 के एनसीईआरटी मैथमेटिक्स और आपका एक्सरसाइज चल रहा है 12.1। अ, 12.1 का लास्ट क्वेश्चन पांचवा नंबर हम देखेंगे सबसे पहले, उसके बाद फिर 12.2 में चलेंगे, ठीक है। अ, सभी बच्चे kaksha 10 की एनसीईआरटी किताबें लिए हो? लिए हो ना? क्वेश्चन सुन लीजिए, लास्ट का, एकदम लास्ट का क्वेश्चन है। कह रहा है निम्नलिखित में सही उत्तर चुनिए तथा अपने उत्तर का औचित्य दीजिए। यानी आपको करेक्ट आंसर फाइंड करना है और फिर उसका रीजन भी बताना है, ठीक है। चलिए आगे क्या कहता है, यदि एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है, यदि एक सर्कल का जो एरिया है और उसका पेरीमीटर दोनों नंबर में इक्वल हो तो वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। समझ रहे हो, ये ऐसा बोल रहा है कि इसका परिमाप यानी जो पेरीमीटर है वो इसके क्षेत्रफल यानी एरिया के इक्वल हो गया, मतलब ये है दिया है, तो इसकी रेडियस क्या होगी, त्रिज्या क्या होगी, ये क्या करना है, निकालना है। ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है 2 मात्रक है, पाई मात्रक है, 4 मात्रक है या 7 मात्रक है। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है 2 मात्रक है, यानी 2 यूनिट इसका आंसर होगा। कैसे, देखो मैं बताता हूं, समझो। आ, कह रहा है कि एरिया और पेरीमीटर इक्वल है ना, हम चलो इक्वल कर देते हैं, ठीक है। भैया हो, जो पेरीमीटर यानी परिमाप का सूत्र होता है वृत्त का 2 पाई आर होता है, क्षेत्रफल का पाई आर स्क्वायर होता है, ये आप जानते हो फार्मूला। हम्म, इसमें से आप अगर एक काम करो, आ, पाई से पाई को कैंसिल कर दो तो आपका टू आर इक्वल आर बचेगा ना, और इस आर को आर इंटू आर कर सकते हो, आर को आर इंटू आर कर सकते हो स्क्वायर को ना, दो बार है ना, इसमें से एक आर से एक आर कट जाएगा तो दो बराबर आर, यानी आपका रेडियस कितना आ गया, 2 यूनिट आया, बोलो आया कि नहीं। तो ये आपका फाइनल खत्म हो गया, ठीक है, बस इतना ही था। चलिए अब आपका एक नया अभ्यास शुरू होगा, एक्सरसाइज 12.2, ध्यान दीजिए, एक्सरसाइज 12.2 कहीं जाना नहीं, बहुत आसान है, एकदम मजेदार है राजा ये। हाँ, क्वेश्चन ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, क्वेश्चन सुनिए क्या कह रहा है, ध्यान दीजिए। एक्सरसाइज 12.2 kaksha 10 की एनसीईआरटी मैथ, कह रहा है 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। मैं इसको आपको इंग्लिश में भी पढ़ के सुनाऊँगा, जिसका कोण 60 डिग्री है। बहुत आसान है, ठीक है। आप इस क्वेश्चन को जरा इंग्लिश में सुन लीजिए, इंग्लिश में क्या कह रहा है सुनिएगा, मैं क्वेश्चन देख रहा हूँ। इंग्लिश में कह रहा है बच्चों की find the area of sector of a circle with radius 6 centimetre if angle of the sector is 60 degree.
फिर से सुन लीजिए, find the area of sector of a circle with radius six centimetre if angle of the sector is sixty degree. यानी एक आपको सर्कल दिया गया है बाबू, जिसमें इसकी रेडियस दी गई है छः सेंटीमीटर और इसमें एंगल दिया गया है। एंगल कितना दिया गया है? एक साठ अंश दिया गया है, ठीक है। ये रेडियस छः दिया गया है, इसको हम मान लो ऐसे बना लेते हैं, ये ओ है आपका सेंटर है, ठीक है। तो ये जो एंगल है वो साठ का दिया है। ये क्या है? एक सेक्टर है, त्रिज्यखंड है, मैंने बना लिया, ठीक है। वृत्त के अंदर ऐसे त्रिज्यखंड बनता है, मैंने आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में बताया था। हमें क्या करना है? इसी त्रिज्यखंड का क्या निकालना है? क्षेत्रफल निकालना है। चलिए निकाल लेते हैं, बहुत आसान है, लिखिए। एरिया ऑफ सेक्टर या त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, हिंदी में लिख लो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, इंग्लिश में एरिया ऑफ सेक्टर इक्वल, देखो बच्चा क्या होता है, ये थीटा अपान 360, इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में मैंने आपको बताया था, इंटू पाई आर स्क्वायर, चूंकि हमें क्या करना है, एरिया निकालना है। थीटा की वैल्यू दी गई है बाबू 60 दी गई है, रख लो, और 360 वैसे रहेगा, इंटू पाई, आ, पाई का मान तो रख सकते हो बाईस बटा सात ना, रख लो, पाई का मान twenty two upon seven into R, R का मान छः, छः का स्क्वायर है मतलब छः गुणे छः, ठीक है। इनको काट देंगे हम एक जीरो से एक जीरो, ये छः कम छः, छः छः छत्तीस, ये सिक्स नीचे हर में है, ये सिक्स अंश में है, एक सिक्स से एक सिक्स भी कैंसिल हो जाएगा, ऊपर आपका क्या बचेगा, ऊपर आपका बचेगा ट्वेंटी टू और छः, छः का बाईस में गुणा कर लो, छः दूना बारह, छः दूना बारह एक तेरह बटा सात, ये सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका क्या हो गया, एरिया हो गया बाबू, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना, कोई डाउट नहीं ना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाऊं, सेकंड नंबर देख लीजिए, कहीं जाना नहीं, स्क्रीनशॉट ले लो, पहला हो गया। मिस्टर रवि कुमार कमेंट आपका आ रहा है, सबका कमेंट आ रहा है, देखो लवकुश जी आपका भी कमेंट आ रहा है, पूनम सिंह सबका कमेंट आ रहा है, परेशान नहीं हो आप भी, हाँ मैं नाम नहीं बोल पा रहा हूँ क्योंकि क्लास आगे पढ़ानी है ना। सभी बच्चे एनसीईआरटी किताब लिए हो, सेकंड क्वेश्चन देखो, कह रहा एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, इंग्लिश में भी बोलूंगा सुनो। एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि 22 सेंटीमीटर है, यानी एक सर्कल है जिसके क्वाड्रेंट का आपको एरिया फाइंड करनी है और आ, इसकी जो सरकमफ्रेंस है वो 22 सेंटीमीटर दी गई है बाबू भैया। देखो एक सर्कल है, हा? जिसे बोलते हैं वृत्त, ठीक है। हमें इसके क्वाड्रेंट यानी चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना है। क्वाड्रेंट आपने पढ़ा होगा जब ऐसे बना के आपको बताते थे, ये पहला चतुर्थांश, दूसरा, तीसरा, चौथा।
पढ़ा था ना? तो इस सर्कल का वन अपान फोर भाग इसका क्वाड्रेंट होगा, ठीक है? इसको दिखाने के लिए हम ऐसे बना सकते हैं, लो देख लो। ये क्या है? इसका क्वाड्रेंट है, हमें इसी का एरिया निकालनी है। ये ये जो मैं घेर दिया, इसी का हमें क्या करना है? इसका हमें एरिया फाइंड करनी है। यही क्या है? चतुर्थांश है। समझ रहे हो? चतुर्थांश हिंदी में, इंग्लिश में क्वाड्रेंट बोलते हैं। तो देखो बाबू सुनो, इंग्लिश में क्वेश्चन सुन लो, इंग्लिश में सुन लो। कह रहा है find the area of quadrant of a circle whose circumference is 22 centimetre. ठीक है, चलो लिखो, आ, नीचे चाहे लिख लो समझने के लिए। आ, किसी वृत्त के एक बटा चार भाग को वृत्त का चतुर्थांश कहते हैं। किसी वृत्त के वन अपान फोर पार्ट को वृत्त का क्वाड्रेंट कहते हैं। ठीक है, अब <clears throat> यहाँ पर वृत्त की परिधि दी गई है, वृत्त की परिधि दी है। आप इंग्लिश में लिख सकते हो circumference of circle equal 22 centimetre. Okay, देखो बेटा इसका जो रियल में फार्मूला होता है वो टू पाई आर होता है, इक्वल 22। आप एक काम कर सकते हो, यहाँ से अगर इसे कुछ करो, सिंप्लीफाई करो, तो यहाँ पर आपका कुछ आर वार आ जाएगा कि नहीं, करके देखो। टू इंटू पाई का मान twenty two upon seven into R equal twenty two. यहाँ से अगर हम आर का वैल्यू फाइंड करना चाहें, आप यहाँ थोड़ा ध्यान से समझना, तो ये क्या बनेगा, उधर साइड जाएगा, अलट पलट जाएगा ना, तो 22 गुणे हमें लगता है 7 हो जाएगा। भाई सिंपल सी बात है, इसका उधर साइड में मल्टीपल हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं? देखो मैं तुम्हें डिटेल में बता देता हूँ, छोड़ो डिटेल में कर लो। डिटेल में करोगे, इसके नीचे एक लिख लो। अब ये चूंकि एक फ्रैक्शन बन गया, ये भी एक फ्रैक्शन बन गया, इसका इधर तिरछा गुणा, इसका इधर गुणा, तो भैया हो ये दो गुणा बाईस गुणा आर ऐसे हो जाएगा, ये बाईस गुणा सात ऐसे हो जाएगा। यहाँ आर बराबर निकालोगे बाईस गुणा सात और ये बाईस गुणा दो, ठीक है। ये ट्वेंटी टू से ट्वेंटी टू कट जाएगा, आर का मान आ जाएगा आपका ये सेवन अपान टू। समझ में आया? ये क्या आ गया, आर आ गया। हमें क्या निकालना था, वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल। जब हमें आर मिल गया तो हम इसका अब क्षेत्रफल मीन्स एरिया फाइंड कर सकते हैं। लिखो एरिया कैसे निकालोगे। देखो ये सर्कल है ना बाबू, पूरा वृत्त है। वृत्त का जो क्षेत्रफल होगा उसका एक बटा चार भाग ये होगा ना रंगा वाला। भाई मान लो एक गोला गोला लड्डू है, लड्डू जानते हो ना, या मान लो अमरूद है, तो उसको अगर चार लोग को बराबर बराबर चार फांका बना के देंगे तो टोटल जितना उसमें मटेरियल है उसका एक बटा चार भाग तो मिलेगा, मिलेगा ना। तो वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है उसका एक बटा चार कर दोगे बस, ठीक है, क्योंकि वृत्त का क्षेत्रफल लिखो, वृत्त का क्षेत्रफल इक्वल पाई आर स्क्वायर, ये पूरे सर्कल का। अब लिखेंगे वृत्त के चतुर्थांश, लिख दो क्वाड्रेंट ऑफ सर्कल।
वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या? One upon four pi r square. बस इसमें वैल्यू रख के और फटाफट मान निकाल लो, आ गया आंसर आपका। ठीक है, चलो देखो आर का मान आपको मिल गया है, सेवन अपान टू मिला है ना बाबू, तो रख लो, हो गया आंसर आपका फटाफट। चलो काहे को देर, कमेंट के चक्कर में ना पढ़ो, सिर्फ पढ़ाई के चक्कर में पढ़ो बस। एक बटा चार, पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान सात बटा दो, तो आर का स्क्वायर है इसलिए इसको हमने दो बार लिख दिया। सेवन से एक सेवन कैंसिल, एक टू से आप इसको कैंसिल कर सकते हो बाबू, इलेवन आएगा। अब देखो ऊपर इलेवन है और सेवन है, तो मल्टीपल करोगे तो सेवेंटी सेवन, नीचे ये एट, ये सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि हमें क्या करना था, एरिया फाइंड करनी थी, है ना। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन हो गया डन, खत्म हो गया यहीं पर। एक्सरसाइज 12.2 kaksha 10 की एनसीईआरटी मैथ आप पढ़ रहे हैं। इसके आगे के क्वेश्चन हम आपको अगली क्लास में करवाएंगे। आज की क्लास बस यहीं पर खत्म होती है। अगर आपके मन में कोई डाउट है आप कमेंट करिए। इस तरह की पूरी एक एक घंटे की क्लास के लिए आप PVR study app download करिए गूगल प्ले स्टोर से, और आप प्यार से आराम से घर बैठे पढ़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत थैंक यू। रात के 9 बजे से आपको जीरो लेवल से मैथ पढ़ाई जाती है। अगर आपकी मैथ कमज़ोर है तो रात 9 बजे लाइव जुड़े हमारे साथ, हम आपका नाम भी बोलेंगे और बहुत मस्त क्लास होगी।